हाई गारीज और वेलकम बाक टो दे चैनल शेजी स्टोरी मैं हूँ शेया दोलतों बहुत सारी मुझे कॉमेंट्स आते हैं इस्टरग्राम पे भी और कॉमेंट्स में भी बहुत जादा प्रॉब्लम होती हैं हमारे बालों को लेकि हम बहुत 시क्क्राइबoire आज की लाइप स्टाइल जो है उस हिसाब से गर देखा जाए तो बाल की जो देखरेक हैं हम नहीं कर पाते हैं जादा healthy खाते हैं ना हम बहुत जादे healthy life जीते हैं तो उस पर हमारे जो बालों का है वो असर पड़ता है hair fall होता है, बाल जो हमारे हैं बहुत damage हो जाते हैं, उनकी shine चली जाती है natural और plus हमारे जो hair growth है वो नहीं हो पाता ठीक से तो hair growth को किस तरह हम जल्दी से जल्दी अपने जो बाल हैं लंबे करना चाते हैं, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत जादा helpful होने वाली है, सिर्फ एक tip के साथ जहां मैं कोई बहुत लंबी सी remedy नहीं बताने वाली हूँ, बहुत ही short में बात करेंगे, चलिए देखते हैं वो remedy क्या है और उसके लिए हमने क्यों इस चीज को चुना है, अगर वीडियो अच्छा रगी ना तो please share, comment, subscribe, like, share, जो करते चाहिए कैसी तरह की नहीं, amazing videos के यहां handle, वहां पे भी आप मुझे question पूप सकते हो, मुझे follow कर सकते हो, so let's get started, तो अभी हम आपको बता रहे थी कि hair growth जो है, उसको आप किस तरह से pass कर सकते हो, अपने लंबे बाल करना चाहते हो, आपके बालों की जो growth है वो उतनी अच्छी नहीं है, तो हम क्या कर सकते हैं, उसके साथ साथ बालों में shine किस तरह से ला सकते हैं, हमारे बाल जो है strong किस तरह से हो सकते हैं, इन सब के लिए एक बहुत ही perfect solution है, हमारे पास, जो की है aloe vera gel, वैसे तो ये brand का है aloe vera gel, अगर आपके पास natural plant से आप aloe vera gel को निकालते हैं, वो बहुत ही जादा amazing है, क्योंकि इसमें देखें कोई भी आपको preservatives नहीं मिलेंगे, उसमें कोई भी chemical, कोई भी smell के लिए fragrance कुछ भी use नहीं किया जाता हूँ, और बहुत natural है, इन में से आप काफी ले सकते हूँ, वैसे मैं ये पतंजली का है, अच्छा है, इसको use करते हूँ है, मुझे बहुत साल हो गए है इससे मुझे कोई problem नहीं हुई, कोई तरह की irritation नहीं हुई, इसलिए मैं जादा तर इससे use करती हूँ, साथ में affordable भी है, इसके तरह आप और भी brands को ले सकते हैं, मगर plant waste अगर आप प्यों aloe vera gel लेते हैं, और या फिर aloe vera use करते हैं, तो वो बहुत जादा बढ़िया है, और आप इससे use करते हैं, as a protector heat, protector की तरह भी use करते हैं, aloe vera के गुण बहुत है, तो चलिए हमां बताते हूँ, इससे किस तरह से apply करना है आपको, और किस तरह से आप इससे अपने बालो की growth को बहुत fast बढ़ा सकते हैं, चलिए, आपने कुछ नहीं करना है, बस अपने को अच्छे से comb कर लीजिए, और दो section में divide कर लीजिए, या फिर आप इस तरह से भी कर सकते हैं, और aloe vera gel लीजिए, original, plant based, कोई भी आपको जो suit करता हूँ, उससे लीजिए, थोड़ी सी quantity ले लीजिए gel की, फिर दोनों हातों में अच्छे से rub करिए, उसके बाद अपने ब बालो की पूरी लंबाई में लगाते हुए, उसे बालो के आपको end तक लगाना है, यानि पूरे बालो में apply करना है, इस तरह से, जिस तरह से मैं कर रही हूँ, अगर आपके बाल छोटे हैं, तो बहुत easily हो जाएगा, लंबे बालो के लिए थोड़ी सी quantity ज्यादर लग सकती है, बट easy है, इसे आप हफ्ते में दो बार कर सकते हैं, बहुत ही best result देंगे शांपू से पहले, फिर मैं इसी तरह से अपने पूरे बालो पर apply करूंगी, पूरा छुटा छुटा section लोंगी, आप जादा लेने कोशिश मत करिए, छुटे छुटे section लीजिए, apply करिए पूरे बालो की लंबाई में, मैंने यहां पे roots पे नहीं, scalp apply नहीं करना है, और इसे अच्छे से लगा लीजिए, हाँ ध्यान रखिए, oiling की हो तो मत करिएगा, क्योंकि फिर आप इसे बिना oiling के ही करिए, लगाने के बाद आप इसे छोड़ दीजिए, दस से minute के लिए या आधी जंटे के लिए, वो आप पे depend करता है, दन उसके बाद आपको अच्छे से shampoo कर लेना, अपने conditioning कर लेना है, बस यही है remedy और बहुत ही ज़्यादा इसका आपको फाइदा होगा, जादा हो नहीं था इस वीडियो में, बस एक शोड़ी से tip के साथ, आप अपने hair growth को fast कर सकते हो और अपने बालों के length को बढ़ा सकते हो, साथ यह चाहत इसमें shine और जो damage हो गए hair, उनके लिए भी aloe vera बहुत ही best है, तो चलिए नए वीडियो में फिर से मिलेंगे इसी नए चीज के साथ, तब तक के लिए bye bye, love you, see you soon